बारिश के मौसम में गर्मा गर्म भूंजा हुआ भुट्टा जो है ना, हम सभी को बहुत पसंद आता है। Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। गाइस, आपने अक्सर भुट्टे को भूंज करके खाया होगा, क्या आपने इसकी कभी सब्जी खाया है? अगर नहीं खाया है तो कोई बात नहीं, आज आप मेरा वीडियो देखिए और फिर मेरे तरीके से ना aloo bhutte ki sabji बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। सभी लोगों को बहुत पसंद आएगी, सभी तारीफ़ करेंगे और उंगलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। आपको ये इतना पसंद आएगी कि आप जो है ना अक्सर इसकी सब्जी बनाना पसंद करेंगे जब भी आपको भुट्टे का दाना मिल जाएगा। तो बस आप ले लीजिए एक भुट्टा, आगे पीछे से पहले कट कर लीजिए। उसके बाद हमें जो है ना इसका छिलका उतार लेना है। तो मैं आपको बहुत ही सिंपल सा तरीका बता रही हूँ ताकि आप आराम से भुट्टे का दाना निकाल सकें। तो कट करने के बाद आप छिलका निकाल लीजिए। उसके बाद आपको मिल जाएगा ये देखिए भुट्टे का दाना। तो अब हमें दाने को जो है ना अलग करना है। तो आप अलग करने के लिए सबसे पहले भुट्टे को दो भाग में तोड़ लीजिए। तोड़ लेने से दाना बहुत ही आराम से निकाल आता है। उसके बाद अपने अंगूठे से हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हमें दाने को निकाल लेना है। ध्यान रखिएगा कि दाना मैश ना हो। ये मैंने दाना निकाल करके रख लिया है। सब्जी बनाने के लिए हमें जो है ना सॉफ्ट और दाने वाला भुट्टा लेना है। तो चेक करने के लिए आप एक दाना लीजिए, हल्के हाथों से प्रेस करेंगे तो दाना मैश हो जाएगा, मतलब कि सब्जी बनाने के लिए एकदम परफेक्ट भुट्टा है। अगर दाना मैश नहीं होता है, हार्ड रहता है ना, तो उसकी सब्जी अच्छी नहीं बनती है। आइए अब हम सब्जी बनाने के लिए मसाला निकाल लेंगे। तो एक बाउल में थोड़ा सा पानी ले लिया है मैंने, इसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद ले लीजिए आप सब्जी मसाला। तो सब्जी मसाला आप अपना कोई भी फेवरेट इस्तेमाल कर सकते हैं जिसका फ्लेवर आपको पसंद है। उसके बाद एक चम्मच कस्तूरी मेथी ऐड किया है मैंने और मसाले को मिक्स करके रख देते हैं दस मिनट सेट होने के लिए। सब्जी बनाने के लिए एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखा है मैंने और इसमें हम एक चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे। आप किसी भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही सरसों का तेल गर्म होता है इसमें हम आलू फ्राई करने के लिए ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम भुट्टे का दाना और आलू की सब्ज़ी बना रहे हैं। आप चाहें तो सिर्फ भुट्टे के दाने की भी सब्ज़ी बना सकते हैं। अलट पलट करते हुए जैसे ही आप देखें कि आलू फ्राई हो गया है, इसे हमें बाहर निकाल लेना है। फिर हमें ग्रेवी तैयार करना है। तो उसी ऑयल में हम आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, साथ में मैंने दो तेज पत्ता ऐड किया है। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे बारीक चॉप की हुई प्याज। सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए दो तीन मिनट तक पका लेंगे। जैसे ही आप देखें कि प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है, सॉफ्ट दिखाई देने लगी है प्याज, उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे मसाला।
गैस का फ्लेम लो रखिएगा ताकि मसाला जले नहीं। मिक्स करते हुए हमें पका लेना है क्योंकि मसाले में पानी हमने इस्तेमाल किया था तो पकने में थोड़ा टाइम लगेगा। जैसे ही आप देखो कि ऑयल अलग अलग दिखने लगा है, फिर इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ कलर के लिए मैंने इस्तेमाल किया है। बहुत ही प्यारा सा कलर दिखाई दे रहा है, सारा मसाला पक चुका है। अब इसमें हम टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर ग्राइंड करके पेस्ट रेडी किया था और उसी को इस्तेमाल करा है मैंने। मिक्स कर दीजिए। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मेरे घर पे अलग से पेस्ट रखा हुआ था तो मैं उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके घर पे नहीं है तो आप टमाटर के साथ चार पाँच कली लहसुन और एक टुकड़ा अदरक ग्राइंड कर सकते हैं। मिक्स कर दीजिए। उसके बाद ढक करके मसाले को पकने के लिए छोड़ देंगे। तो भाई मसाला तो पकने के लिए रख दिया है। अब हमें जो है भुट्टे के दाने को पका लेना है। तो एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है मैंने। एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें दाने को ऐड करेंगे और हाई फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे। हाई फ्लेम इसलिए किया है मैंने ताकि दाना जल्दी से बॉईल हो जाए। इसे पकने में जो है ना छः सात मिनट का टाइम लग जाएगा। तो मिक्स कर दीजिए। जैसे ही आप देखें कि दाने का कलर चेंज हो गया है, यानी पहले हल्का लाइट था, अभी देखिए ये डार्क कलर दिख रहा है, मतलब अच्छे से बॉईल हो चुका है। इसे हम बाहर निकाल के रख देंगे। मसाले को पकाते हुए सात आठ मिनट का टाइम हो रहा है। बीच में मैंने दो बार मिक्स किया हुआ था तो बहुत ही बढ़िया से मसाला पक चुका है। ऑयल अलग अलग दिखाई देने लगा है। तो इसमें हम ऐड करेंगे आलू। इसी के साथ इसमें हम ऐड कर देंगे भुट्टे का दाना। दोनों चीज़ को मिक्स करते हुए तीन चार मिनट तक पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे ताकि जो भी भुट्टे के दाने में पानी हो वो निकल जाए। उसके बाद ग्रेवी के लिए हमें पानी ऐड करना है। तो आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा करिएगा। मैंने यहाँ पर ये डेढ़ गिलास पानी का इस्तेमाल किया हुआ है। सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। यहाँ पर आलू और भुट्टे का दाना पका है तो सब्जी को पकने में टाइम नहीं लगेगा। उसके बाद इसमें हम स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड किया है मैंने। एक बार मिक्स कर देंगे और कैप लगा करके मीडियम फ्लेम पे चार पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद कैप उठाएंगे। ऊपर से हम जो है थोड़ा सा हरी धनिया बारीक चॉप करके इस्तेमाल करेंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये हमारी बहुत ही स्पाइसी चटाकेदार गाढ़ी ग्रेवी के साथ ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसका कलर देख सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। आप किसी को भी मेरे तरीके से एक बार बना के खिला देंगे ना तो सभी उंगलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे और सभी लोग तारीफ़ करेंगे कि भाई कैसे आपने इसे बनाया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आप लोगों को ऐसी रेसिपी मिलती रहे। मैं मिलती हूँ एक नई रेसिपी में। Bye guys.